FIH women's junior world cup hockey में आज भारत के लिए डू और डाई वाला मैच है। जी हां, आज भारत का मुकाबला है बेल्जियम से और अगर भारत को क्वार्टर फाइनल में पहुंचना है तो इस मैच को जीतना बेहद जरूरी है। तो आज के इस डू और डाई वाले मैच में किस टीम का पलड़ा रहेगा भारी और कौन सी टीम मार सकती है बाजी, ये बताने की कोशिश करूंगा। लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज 22 SCOPE और मैं हूं Rakesh Ranjan. Junior world cup hockey का चल रहा है महिलाओं का चिली सेंटियागो में, और वहां पर आज भारत के लिए करो या मरो वाला मुकाबला है बेल्जियम के साथ। आपको बता दूं कि अगर भारतीय टीम को क्वार्टर फाइनल में पहुंचना है तो इस मुकाबले को हर हाल में जीतना होगा। और ऐसा क्यों मैं कह रहा हूं यह भी बता देता हूं। दरअसल अभी जो है पॉइंट टेबल को आप देखेंगे तो भारत दूसरी पोजीशन पर है और जर्मनी तीसरी पोजीशन पर है। तो ऐसे तो देखकर लगता है कि भारत दूसरी पोजीशन पर है तो क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएगा, क्योंकि हर ग्रुप से दो टीम को क्वार्टर फाइनल के लिए जाना है। लेकिन परेशानी कहां फंसती है कि बेल्जियम के 6 अंक हैं, भारत के 3 अंक हैं और जर्मनी के भी 3 अंक हैं। तो जर्मनी ने भारत को पराजित कर दिया है, बेल्जियम ने जर्मनी को पराजित कर दिया है। कनाडा इस ग्रुप की सबसे कमजोर टीम है जिसे पहले भारत ने 12 गोलों से पराजित किया और बाद में बेल्जियम ने 8 गोलों से पराजित किया। तो यह मानकर चला जा रहा है कि जर्मनी को भी कनाडा को पराजित करने में कोई परेशानी नहीं आनी चाहिए। और अगर वो मुकाबला जर्मनी जीत जाता है तो उसके 6 अंक हो जाएंगे, और अगर भारत बेल्जियम से हार जाता है या ड्रॉ करता है तो अगर हारता है तो 3 ही अंक रह जाएंगे, ड्रॉ करता है तो 4 अंक होंगे। तो इस स्थिति में जो भारत है वो क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाएगा। हाँ, ये बात अलग है कि अगर कनाडा उलटफेर कर दे और जर्मनी को पराजित कर दे, तब ऐसी परिस्थिति में भारत की महिला हॉकी टीम ये मैच गंवाने के बाद भी जो है वो क्वार्टर फाइनल के लिए जगह बना सकती है। हालांकि इसकी संभावना न के बराबर है और ऐसे भी बेहतर होता है कि आप दूसरे पर आश्रित रहें, उससे अच्छा ये है कि आप खुद आगे आए और अपने लिए जीत का दरवाजा खोलें। और यही काम भारत की महिला हॉकी टीम को आज सेंटियागो चिली में करना है बेल्जियम के खिलाफ।
देखिए, बेल्जियम इस टूर्नामेंट की अगर हम बात करें तो अपने पुल की बेस्ट टीम है, क्योंकि जर्मनी जैसी टीम के खिलाफ आधा दर्जन गोल करना कोई हंसी मजाक की बात नहीं है। और इसके बाद कनाडा को भी उसने कन्विंसिंगली जो है 8 गोलों से पराजित किया। दूसरी तरफ अगर हम भारत की महिला हॉकी टीम की बात करें जो इस जूनियर वर्ल्ड कप हॉकी में हिस्सा ले रही है, तो उसने भी पहले मैच में कनाडा को 12 गोलों से पराजित किया, मतलब उसने बेल्जियम से 4 गोल ज्यादा किए। लेकिन उसकी परेशानी क्या हो गई कि जर्मनी के खिलाफ बढ़त पर होने के बाद भी भारत ने वो मैच गंवा दिया और इसका नुकसान उसे हुआ है और आज जो है वो इस स्थिति में पहुंच गया है जहां उसे बेल्जियम के खिलाफ डू और डाई मैच खेलना है। लेकिन ऐसा नहीं है कि बेल्जियम इनविंसिबल है, उसे पराजित नहीं किया जा सकता, और ऐसा भी नहीं है कि भारत की महिला हॉकी टीम कमजोर है या उसमें कैपेबिलिटी कम है, क्षमता कम है। इस महिला हॉकी टीम में वो क्षमता है कि वो बेल्जियम जैसी टीम को शिकस्त दे सके। देखिए, आज जब मुकाबला होगा ना, तो इंडिविजुअल खिलाड़ियों की अगर हम बात करें तो इस टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा गोल करने का इंडिविजुअली रिकॉर्ड जो है वो 3 खिलाड़ियों के नाम है। उसमें 2 बेल्जियम की हैं और एक भारत की है। भारत की mumtaz khan है तो बेल्जियम की बोनामी और डिबेट जो है उन्होंने भी 5-5 गोल किए हैं। भारत की तरफ से अनु ने 4 गोल किए हैं और deepika soreng जो कि झारखंड की हैं उन्होंने भी जो है पहले मैच में 3 गोल किया था, हैट्रिक लगाई थी। तो भारत के पास वो फॉरवर्ड लाइन है जो कि उसके लिए मैच जीत सकता है। अगर आप बात कर लें deepika soreng, अनु और mumtaz khan, अगर ये अपने रंग में खेल गई तो वो बेल्जियम को शिकस्त दे सकती हैं और ऐसी परिस्थिति में उनके लिए क्वार्टर फाइनल का दरवाजा खुल सकता है। भारत के साथ इस विश्व कप में एक अच्छी बात यह रही है कि पेनल्टी कॉर्नर को भी उन्होंने गोल में कन्वर्ट किया है, तो ये एक अच्छी बात है। और मुझे लगता है कि इस टीम का डिफेंस भी ठीक ठाक है। वहां पर आप अगर बात करें तो कप्तान priti हैं, ropini अच्छा खेल रही हैं, इसके अलावा नीलम है, ज्योति हैं, तो टीम अच्छी है भारत की और डिफेंस में और अटैक में दोनों तरफ अच्छे खिलाड़ी हैं और यहां तक कि मिडफील्ड में भी जो है भारत का अच्छा खेल रहा है। mahima tete, मंजू चौरसिया, ज्योति, तो सभी खिलाड़ी जो है कंट्रीब्यूट कर रही हैं। तो अगर जो एक तालमेल का अभाव दिखा जर्मनी के खिलाफ मुकाबले में, खास करके तीसरे क्वार्टर में पिछड़ने के बाद, अगर वो तालमेल में कमी ना हो इस मैच में, वो तालमेल बना रहे तो भारत बेल्जियम को शिकस्त दे सकता है।
इतना ही नहीं, अगर आप बोनामी, डिबेट और गिट्स जैसे खिलाड़ियों पर अंकुश लगा लेते हैं, उन्हें गोल करने का अवसर नहीं देते हैं, तो फिर बेल्जियम की टीम के लिए परेशानी खड़ी हो सकती है। लेकिन ये जो मुकाबला होगा वो भारत के लिए बैटल ऑफ नर्व भी होगा। देखिए, बेल्जियम पर कोई प्रेशर नहीं है तो वो दबाव मुक्त होकर खेलेगी तो वो अटैक करेगी। दूसरी तरफ भारत की जो महिला हॉकी टीम है उसे अपने नर्व पर कंट्रोल रखना होगा, कहीं वो नर्वस ना हो जाएं इस बात का ध्यान रखना होगा और जो गेम है उसको एंजॉय करना होगा, हार जीत की बात बाद में। तो पहले कोशिश ये करनी है कि आप गेम को एंजॉय कीजिए, अपना बेस्ट दीजिए, तो यकीन मानिए अगर ऐसा कर पाने में भारत की महिला हॉकी टीम सफल रही तो उसे आज क्वार्टर फाइनल का टिकट मिल जाएगा। भारत की महिला हॉकी टीम को हमारी ढेरों शुभकामनाएं। अभी के लिए इतना ही, इजाजत दें, नमस्कार।